अब हम बात करते हैं उस गैंगस्टर की जो दिल्ली से सटे गुरुग्राम की जेल में बंद है, बेहद कुख्यात है और जेल में बंद रहते हुए वो लॉरेंस बिश्नोई एंड कंपनी के सफाये का प्लान बना रहा है, पूरी तैयारी कर रहा है। इस तैयारी के लिए उसने अपने एक जो करीबी है उसको अमेरिका भेजा है, जिसका नाम है पवन शौकीन। अमेरिका में बैठकर पवन शौकीन लगातार दिल्ली एनसीआर में शूट आउट को अंजाम दे रहा है, लोगों से रंगदारी मांग रहा है, Extortion मांग रहा है। और प्लान ये है Kaushal Chaudhary का कि वो Extortion जो मनी आएगी उस Extortion मनी से गैंग को और मजबूत करना, सफिस्टिकेटेड वेपन्स खरीदना और फिर लॉरेंस बिश्नोई एंड कंपनी पर जोर शोर से हमला बोलना। तो इसलिए अब हम बात कर रहे हैं Kaushal Chaudhary की। Kaushal Chaudhary कुख्यात गैंगस्टर है, ये गुरुग्राम का रहने वाला है। Kaushal Chaudhary को दुबई से डिपोर्ट किया गया था, फिलहाल वो गुरुग्राम के भोंडसी जेल में बंद है। NIA ने Kaushal Chaudhary के ठिकानों पर कई बार ताबड़तोड़ जो छापेमारी है वो की थी। सिद्धू मूसेवाले का हत्या जब हुआ था, सिद्धू मूसेवाले की हत्या, तो उसके बाद Kaushal Chaudhary ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट लिखा था और सिद्धू मूसेवाले की हत्या का बदला लेने का ऐलान किया था। Kaushal Chaudhary देवेंद्र Bambiha gang से जुड़ा हुआ है। जैसा हमने आपको बताया कि एक तरफ लॉरेंस बिश्नोई गैंग है और उसका जो एंटी गैंग है उस गैंग को Bambiha gang कहते हैं। दरअसल Bambiha gang का जो नाम है वो देवेंद्र Bambiha gang के नाम पर पड़ा। देवेंद्र बम्बीहा का इनकाउंटर हो गया, उसके बाद इस गैंग को लीड करता है कनाडा में मौजूद लकी पटिया। अब उसके बात करते हैं Kaushal Chaudhary की, तो 2019 में फरीदाबाद में एक जिम के बाहर कांग्रेस नेता विकास चौधरी की हत्या हुई थी, उसमें Kaushal Chaudhary का नाम आया था और Kaushal Chaudhary ने दुबई में बैठकर कांग्रेस की इस नेता की हत्या करवाई थी। कई सालों तक पुलिस हिरासत में रहने के बाद 2019 में गुरुग्राम पुलिस की स्पेशल टास्क फोर्स ने उसे गिरफ्तार कर लिया था। तो कई सालों तक पुलिस हिरासत में वो दुबई में था। 2019 में उसे गिरफ्तारी से पहले Kaushal Chaudhary दिल्ली एनसीआर में 2019 में जब Kaushal Chaudhary को दुबई से डिपोर्ट किया गया, उसे गिरफ्तार किया गया दिल्ली एयरपोर्ट पर, तो उसके पहले उसके सर पर 5 लाख रुपए का इनाम था और दिल्ली एनसीआर का सबसे मोस्ट वांटेड गैंगस्टर था Kaushal Chaudhary. Kaushal Chaudhary अपराध की दुनिया में कदम रखने से पहले अपने गांव में जो वाटर पंप बेचने का काम करता था, उसकी मरम्मत का काम करता था, यानी एक आम जीवन Kaushal Chaudhary जो है वो बिताता है। चौधरी जो अपराध की जगत में आता है Kaushal Chaudhary, वो 2004 में आता है, जब सुदेश उर्फ छेलू नाम का जो एक गैंगस्टर होता है, सुदेश का जो विवाद है वो कौशल चौधरी के परिवार से चल रहा था और उस दौरान कौशल चौधरी के परिवार में और सुदेश उर्फ छोलू के छेलू के परिवार में झगड़ा होता है। एक साल बाद सुदेश ने उस जमीन विवाद के चक्कर में कौशल चौधरी के भाई की हत्या कर दी थी। इसके अलावा उनके झगड़े में दोनों गैंग के करीब नौ लोगों की हत्या हुई थी। उसके बाद साल 2006 में कौशल चौधरी को खबर मिली कि सुदेश उर्फ छेलू और लाल सिंह कोर्ट में पेशी के लिए जाएंगे। तब कौशल चौधरी ने प्लान बनाया, क्योंकि इसके पहले आ, कौशल चौधरी एक आम जीवन व्यतीत करता था, लेकिन चूंकि सुदेश ने उसके भाई की हत्या की थी, अपने भाई का बदला लेने के लिए कौशल चौधरी ने ये पूरा प्लान बनाया और कौशल चौधरी के साथ सुबे और अमित डागर ये लोग मिलते हैं। एक राजेश फौजी नाम का गैंगस्टर है वो मिलता है। ये सभी लोग मिलकर जाते हैं अपने साथियों के साथ और कोर्ट में पेशी के दौरान सुदेश उर्फ छेलू और उसके साथ कुछ और लोग होते हैं, उनके ऊपर भारी गोलाबारी करते हैं, काफ़ी ज़्यादा गोलियां चलती हैं। और उसके बाद जो सुदेश उर्फ छोलू है और बाकी एक दो लोग, दो लोगों की वो हत्या करते हैं और उसके बाद जो है मौके से कई लोग भाग जाते हैं, लेकिन कौशल चौधरी मौके से ही पकड़ लिया जाता है और बाकी उसके साथी भाग जाते हैं। कौशल चौधरी 10-15 दिन गुरुग्राम की जेल में रहा, उसके बाद उसे करनाल की जेल में शिफ्ट कर दिया गया, उसके बाद सोनीपत की जेल में शिफ्ट कर दिया गया। इस मामले में उसे 2014 में आजीवन कारावास की सज़ा सुनाई गई, उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई। अगले साल 2015 में उसे इस मामले में 42 दिनों की पैरेल पैरोल मिली थी, 42 दिनों की पैरोल मिली थी। हालांकि उसने अप्रैल 2015 में अपने ही पैरोल की अवधि पार करने के बाद भी सरेंडर नहीं किया, यानी जो पैरोल मिली पैरोल जंप कर दिया उसने और फरार हो गया। अमूमन ये होता है कि जब पैरोल आ, मिलता है तो कुछ बयालीस दिनों की, तीस दिनों की आ, टाइम दिनों के लिए जो पैरोल मिलता है, उसके बाद आपको जेल में फिर वापस रिपोर्ट करना होता है। कैदियों को, जो जेल में बंद कैदी होते हैं, उनको ज़रूरी काम से या उनके परिवार के लोग बीमार हैं या कोई भी समस्या हो सकती है, उसके लिए उनको पैरोल मिलता है, सशर्त पैरोल मिलता है कुछ कम दिनों के लिए या कुछ अवधि के लिए, टाइम बीइंग के लिए, और उसके बाद उनको वापस से जेल में सरेंडर करना होता है। लेकिन कौशल चौधरी को पैरोल मिला और वो पैरोल जंप करके फरार हो गया। उसके बाद वो जयपुर में अंडरग्राउंड रहता है कई दिनों तक। साल 2016 में वो फर्जी पहचान पर पासपोर्ट बनवाता है, आठ दिनों के लिए थाईलैंड जाता है और फिर 2017 में वो दुबई गया, जहां वो जुलाई 2019 तक रहा। लेकिन अब थाईलैंड में जब वो रहा तो थाईलैंड में रहकर कौशल चौधरी लगातार गुरुग्राम और दिल्ली एनसीआर में अपने शूटरों, अपने गुर्गों के जरिए ताबड़तोड़ क्राइम की घटनाओं को अंजाम देता रहा। आ, उसी दौरान उसने जो एक कांग्रेस नेता विकास चौधरी की उसकी हत्या करवाई, कई ऑडियो भी उसके सामने आते थे धमकी दिए बोले।
जेल में रहते हुए कौशल चौधरी जब जेल में था, कौशल चौधरी की मुलाकात खूंखार अपराधियों से हुई और उसने अपना एक गैंग बना लिया कौशल चौधरी ने। तो उस गैंग में शामिल हैं अमित डागर भी, जो लॉरेंस बिश्नोई का दुश्मन है, जिसके बारे में हमने आपको बताया था। जेल में रहते हुए कौशल ने सुदेश की पत्नी की हत्या भी करवा दी थी। सुदेश वही जिसने कौशल चौधरी के भाई को गोली मारी थी। उसके बाद कौशल चौधरी बाद में जमानत पर आया था बाहर। उसके बाद वो पुलिस हिरासत से भाग गया, अपने गैंग का विस्तार किया, हत्या, जमीन हड़पना, डकैती, धमकी, जबरन वसूली जैसे भयानक अपराध उसने किए। ये हम आपको पहले की बात बता रहे हैं। 2016 में गुरुग्राम पुलिस ने जब बिंदर गुज्जर की गिरफ्तारी और संदीप गड़ोली का इनकाउंटर किया, संदीप गड़ोली बहुत कुख्यात गैंगस्टर था जिसका मुंबई में इनकाउंटर हुआ था, काफ़ी विवादित इनकाउंटर था वो। तो 2016 में जब गुरुग्राम पुलिस ने बिंदर गुज्जर की गिरफ्तारी और संदीप गड़ोली का इनकाउंटर किया, उसके बाद कौशल का गुरुग्राम और दिल्ली के सबसे बड़े कुख्यात गैंगस्टर में नाम सामने आता। जाहिर सी बात है, जब ये बिंदर गुज्जर और संदीप गड़ोली का इनकाउंटर हुआ तो उसके बाद कोई था नहीं दूर दूर तक, और कौशल चौधरी ने अपने गैंग का काफ़ी ज़्यादा जो है वो विस्तार किया। कौशल चौधरी काफ़ी कुख्यात गैंगस्टर और हाल फिलहाल में दिल्ली में एक रानी बाग में शूट आउट हुआ है जिसमें पंद्रह करोड़ रुपए मांगे गए। आ, वो शूट आउट में शामिल दो शूटरों को दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल ने गिरफ्तार किया। आ, जब उनको पूछताछ हुई उन शूटरों से तो पता चला कि अमेरिका में बैठा पवन शौकीन नाम का एक गैंगस्टर है, उसने उन शूटरों को बिजनेसमैन के घर पर फायरिंग करने के लिए कहा था। पुलिस जब और तहकीकात करती है तो पता चलता है कि पवन शौकीन दरअसल कोई और नहीं बल्कि कौशल चौधरी, जो गुरुग्राम की जेल में बंद है, उसका ही गुर्गा है और कौशल चौधरी ने उसे ये फायरिंग करने के लिए कहा था। अब जब और तहकीकात होती है तो पता चलता है कि कौशल चौधरी, जो लॉरेंस बिश्नोई का दुश्मन नंबर वन है, लॉरेंस बिश्नोई हर हाल में कौशल चौधरी को मार देना चाहता है। कौशल चौधरी भी जानता है कि लॉरेंस बिश्नोई उसे मार देगा, इसलिए उसे जिंदा रहना है तो वो भी लॉरेंस बिश्नोई को मार दे, तो दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन है। इस वजह से कौशल चौधरी फिर से एक्टिव हुआ, उसके गुर्गे फिर से एक्टिव हुए और लगातार Extortion की रकम रकम वसूल कर रहे हैं ताकि गैंग को और मजबूत किया जा सके।
नशे की लत थी एक व्यक्ति को तो उन्होंने कहा था कि दे दो केवल पाँच ग्राम। <laughs> रखो अपना तमाम। मुझे आप कुछ भी बुलाएँ मुझे फर्क नहीं पड़ता।
मैं नेल कटर नहीं लगाता।
हाँ।
अभी जैसे बड़े हैं सुबह बैठूंगा या अभी शाम में कट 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 पूरा निपटा दो।
ये इनका एक स्टाइल है ये।
क्योंकि नेल कटर वाला क्या होता है अगर काटो और क्या?
हाँ और भगवान ने दांत दिए ही क्यों? अगर वो नहीं चाहते थे कि हम अपना नाखून चबाएँ।
दांत से आप सब कुछ चबा सकते हो।
शेप नहीं बनती ना वो जैसे यू शेप है?
अरे क्या बात करो भाई नेल कटर से मेरा शेप नहीं बनता मतलब शेप नहीं आता। दांत से लाओ तुम्हारा काट के दिखाएँ।
नहीं।
नहीं।